नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। बुलंदशहर में बंदरों के आतंक के चलते जनपद की पुलिस लाइन में कार चालक के पद पर तैनात आरक्षी बुजुर्ग चालक लाल बाबू राम की मौत हो गई। आरक्षी पुलिस लाइन में स्थित अपने आवास की छत पर गया था कपड़े सुखाने। अचानक हुए बंदर के हमले से आरक्षी लाल बाबू सिंह छत से गिर गया। छत से गिरने पर घायल हुए चालक सिपाही को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। बता दें कि वो ग्राम गोपाल नगर थाना रेवती जनपद बलिया के निवासी थे। सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओपी राजभर ने तीन बार के विधायक और सपा के कद्दावर नेता रामललित चौधरी को अपनी पार्टी की सदस्यता दिलाई। पूर्व विधायक के साथ सैकड़ों समर्थकों ने सुभाषपा का दामन थामा। ओपी राजभर ने रामललित चौधरी को पार्टी का उपाध्यक्ष घोषित किया। गठबंधन के सवाल पर ओपी राजभर ने मीडिया को जवाब देते हुए कहा कि देखिए, दो हज़ार चौबीस का चुनाव समझौते से ही लड़ जाएगा। अभी हम अकेले उस हैसियत में नहीं है कि लोकसभा का चुनाव अपने दम पर लड़ सके। आज की तारीख में ना कोई किसी का दोस्त ना दुश्मन है। बड़े नेता सब एक हैं। हमने बीजेपी के साथ अपने विचारों से समझौता किया। जब हमारे विचार से बात नहीं मिली तो बीजेपी के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी लखनऊ में समझौता करने आए। बात नहीं बनी तो हमने मंत्री पद से रिजाइन दे दिया। मेरा ये कदम शायद उत्तर प्रदेश की राजनीति में पहला कदम था। हमने सपा से गठबंधन किया, लेकिन सपा ने हमारे साथ धोखा किया। चुनाव से पहले हमको बहकाते रहे। जब चरणबद्ध चुनाव आया तो हमको बारह रिजर्व सीटें दे दी और उस पर भी अपना कैंडिडेट दे दिया। उनकी मंशा थी कि सरकार तो हमारी बन रही है, लेकिन ओम प्रकाश राजभर को ऐसा कमजोर करे कि ओम प्रकाश राजभर फ्री बिजली, फ्री शिक्षा, जातिगत जनगणना की बात पर लड़ रहा हो। जब इसके पास विधायक नहीं रहेंगे तो लड़ पाएंगे। लेकिन अखिलेश यादव को ये नहीं मालूम था कि पूरे रामायण में हनुमान जी अकेले थे। उत्तर प्रदेश के कारागार एवं होमगार्ड राज्य मंत्री धर्मवीर प्रजापति आज उन्नाव पहुंचे, जहां कारागार में मंत्री जी को शॉल पहनाकर सम्मानित किया गया। इसके बाद जिला जेल में निरुद्ध बंदियों से सीधा संवाद किया गया और फिर बंदियों को कंबल वितरण किए गए। कारागार मंत्री उन्नाव जिला जेल का निरीक्षण करने पहुंचे। उसके बाद जेल में निरुद्ध बंदियों के साथ संवाद किया। साथ ही बंदियों से अपील की कि वो अपनी दिनचर्या में सुधार लाएं और मंत्रों का पाठ करें। साथ ही मंत्री ने आपका परिवार आपके ऊपर निर्भर और अपने गुनाह को जल्द सही दिशा में लाकर नया जीवन देखें, इसको लेकर बातचीत की। इसके बाद कारागार मंत्री के साथ जिला जेल अधीक्षक और पुलिस के साथ जेल में निरुद्ध पाँच सौ बंदियों को ठंड से बचने के लिए कंबलों का वितरण किया गया।
क्या क्या कुछ कामयाब नहीं।
निरीक्षण नहीं किया है। सर्दी बहुत बढ़ गई है और कल हमें कुछ समाज सेवी मिले थे और उन्होंने कहा था कि हम कंबल बांटने हैं। हमने उनसे एक राय दी कि अगर कंबल ही बांटने हैं तो जो कैदी हैं, बहुत से कैदी ऐसे होंगे जो जिनके परिजन मिलने नहीं आते उनसे, कंबल बांटने हैं तो उनको आप कंबल बांट दिए। तो आज पाँच सौ कंबल और पाँच सौ कैप उनका वितरण हमने यहाँ कैदियों को किया है। यही कार्यक्रम था और यहाँ से जाकर के आज आगरा में शाम को केंद्रीय कारागार में भी कंबल वितरण का कार्यक्रम हमारा है। सर्दियाँ बहुत बढ़ रही है और परसों हमने एक समीक्षा बैठक लखनऊ में बुलाई थी।
जी ट्वेंटी सम्मेलन को लेकर ताज नगरी आगरा में भी तैयारियां शुरू हो गई हैं। इसको लेकर आज आगरा के माल रोड पर चल रही निर्माण कार्य सुंदरीकरण का जायजा लेने पहुंचे जिलाधिकारी नवनीत सिंह चहल। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में आगरा की भूमिका पर सुबह कैंप कार्यालय पर नगर निगम, ए डी ए, पुरातत्व और अन्य विभागों के साथ बैठक की गई। वहीं सड़कों के चौड़ीकरण, साफ सफाई, प्रकाश व्यवस्था, मरम्मत और निर्माण कार्यों के समन्वय के लिए नगर आयुक्त निखिल टीकाराम फुंडे को नोडल अधिकारी बनाया गया। सितंबर दो हज़ार तेईस में दिल्ली में बीस देशों के राष्ट्राध्यक्षों का समारोह होगा। डी एम ने बताया कि आगरा पर्यटन नगरी होने के कारण प्रतिनिधिमंडलों के साथ प्रमुख केंद्र रहेगा। ये विभिन्न समूह और संगठन की गोष्ठियां, बैठक और कार्यक्रम आयोजित होंगे। वहीं आगरा से ही देश की छवि बनेगी। ऐसा जरूर है कि सभी विभाग समन्वय से शहर को स्वच्छ, सुंदर और व्यवस्थित बनाएं। बुलंदशहर में थाना क्षेत्र नरसेना के कस्बा बुगरासी के पीड़ित बुजुर्ग किसान जमीर आजम ने अपने सगे भाई के खिलाफ फर्जीवाड़ा करने के संबंध में पुलिस को प्रार्थना पत्र देकर कार्रवाई की मांग की है। पीड़ित किसान ने अपने सगे भाई पर खेत में लगे नलकूप के कनेक्शन को फर्जी हस्ताक्षर और फोटो का इस्तेमाल कर अपने नाम पर करवाने का आरोप लगाया है। पीड़ित किसान ने बताया कि मेरे तीन सगे भाई हैं जिन्होंने आपस में साठगांठ करके मेरे खेत में लगे नलकूप के कनेक्शन को फर्जीवाड़ा कर अपने नाम कराया। साथ ही उनके द्वारा किए गए इस फर्जीवाड़े की सूचना मिलने पर जब मैंने अपने भाइयों से बात की तो उन्होंने जान से मारने की धमकी दी और मेरे हिस्से की जमीन को हड़पने की धमकी तक दी है। कासगंज में पुलिस ने महज चार घंटों में चोरी की घटना का खुलासा किया। सोरो कोतवाली क्षेत्र में बीते दिन व्यापारी की दुकान से चार लाख की चोरी हुई थी। पुलिस ने तीन शातिर बदमाशों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में से एक नाबालिग भी शामिल है। आरोपियों के कब्जे से तीन लाख छियासी हजार की नकदी बरामद हुई है। आरोपियों के सरगना के कब्जे से एक नाजायज तमंचा भी बरामद हुआ। एस पी ने प्रेस वार्ता कर घटना का सफल अनावरण किया। सोरो कोतवाली क्षेत्र के घोड़ा मेला ग्राउंड के समीप से उन्हें गिरफ्तार किया गया है।
पुलिस के द्वारा एसिड अटैक की फर्जी घटना करने वाले एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया गया। प्रेस वार्ता में सहारनपुर के एस पी सिटी अभिमन्यु मांगलिक ने बताया कि थाना जनकपुरी पुलिस द्वारा एसिड अटैक की फर्जी घटना करने वाले एक अभियुक्त फर्जन अली को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार अभियुक्त के द्वारा अपने सहयोगी के साथ रुपए ऐंठने के लिए एसिड अटैक की फर्जी घटना बनाकर झूठी डॉक्टरी कराकर झूठा मुकदमा पंजीकृत कराया गया था। इस संबंध में थाना जनकपुरी में मुकदमा पंजीकृत किया गया था। गिरफ्तार अभियुक्त को समय से माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया गया।
सर एस पी टी सर, ये जो क्या मामला है, किस तरह से आप लोगों ने एक बड़े मामले को पकड़ा, ये कैसे कैसे इसका क्या है?
जी, एस एस पी सहारनपुर सर के कुशल पर्यवेक्षण में ये जनकपुरी टीम ने और एस ओ जी टीम ने एक स्कैम का अनावरण किया है। यह स्कैम इस तरह चल रहा है कि इसमें फर्जी मेडिकल बनाए जाते हैं अपने सरकारी अस्पताल से ही। इसमें से जो आज अभियुक्त हम जिसको गिरफ्तार करके भेज रहे हैं, ये फर्जन है इसका नाम, और ये दलाली का काम करता था। ये वकीलों के संपर्क में रहता था और कुछ कॉन्टैक्ट इसके एस बी डी अस्पताल में बड़े बड़े डॉक्टरों से भी थे, जो उसके कहने पर गलत मेडिकल बनाया करते थे। उसके आधार पर जिससे धारा बढ़ जाए या दूसरे पक्षों में दोनों पक्षों के बीच में किसी तरह का समझौता हो जाए, उसको ध्यान रखते हुए फर्जी मेडिकल बनाया करते थे और उसी में हम इसको आज कोर्ट में प्रोड्यूस कर रहे हैं।
सर, इसमें डॉक्टर बी डी शर्मा का क्या रोल है?
जी हाँ, अभी पूछताछ में जब इससे बात करी है फर्जन से, तो उसमें पूछताछ में कुछ हमें ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि यह बी डी शर्मा के संपर्क में रहता था। वो वहाँ पे जब इमरजेंसी मेडिकल ऑफिसर के रूप में बैठते थे तो उनके द्वारा फर्जी मेडिकल कराए गए हैं। उसी साक्ष्यों की अभी गहनता से छानबीन हो रही है, उन्हें वेरीफाई कराया जा रहा है। उनके साथ साथ कई और डॉक्टरों के भी नाम इसमें सामने आ रहे हैं। तो उन्हीं साक्ष्यों के आधार पर और जो हमारी जांच जब हम करेंगे गहनता से, जो अगर उसमें जो भी साक्ष्य सामने आएंगे उसी के आधार पर हम आगे इसमें गिरफ्तारी करेंगे।
सर प्रथम दृष्टया अगर देखा जाए तो अब तक इनके द्वारा कितने फर्जी मेडिकल बनाए गए होंगे, क्योंकि फर्जी मेडिकल बनवाना तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि किसी का जीवन खत्म हो जाता है, बर्बाद हो जाता है, वो जेल चला जाता है।
आपने बिल्कुल सही कहा है, मैंने इससे पूछ।
कासगंज के एस पी बीबीजीटीएस मूर्ति के कुशल नेतृत्व में जनपद में महिलाओं से संबंधित अपराधों पर रोकथाम के लिए चलाए जा रहे अभियान के क्रम में कासगंज जनपद को मिला प्रदेश में चौथा स्थान। आपको बता दें कि महिला अपराध रोकने के मामले में प्रदेश के टॉप फाइव में कासगंज का नाम शामिल होने पर एस पी कासगंज ने बताया कि अभियान इसी क्रम में आगे भी लगातार ऐसे ही चलता रहेगा और महिलाओं से संबंधित अपराधों को रोकने और महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए कासगंज पुलिस हर समय तैयार है। हरदोई के शहर कोतवाली इलाके में छात्र को कार से करीब एक किलोमीटर तक घसीटने वाले कार चालक को पुलिस ने जेल भेज दिया है। कार चालक पर सड़क हादसे के साथ साथ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया। एस पी राजेश द्विवेदी ने बताया कि ये गंभीर मामला है, इससे आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है। घटना में घायल छात्र की हालत स्थिर है, उसका इलाज जारी है।
मसूरी होटल के सभागार में आयोजित स्वर्ण जयंती समारोह मसूरी सपोर्ट एसोसिएशन द्वारा बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया। सभागार में मसूरी सपोर्ट एसोसिएशन ने पचास साल के इतिहास को लेकर एक लघु फिल्म प्रदर्शित की, जिसमें सभी की पुरानी यादें ताज़ा हो गई। स्वर्ण जयंती समारोह में मसूरी सपोर्ट एसोसिएशन द्वारा खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। मसूरी सपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष सूरज सिंह रावत ने कहा कि एम एस ए की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी और दो हज़ार बाईस में एसोसिएशन को पचास साल पूरे हो गए, जिससे आज स्वर्ण जयंती मना रहे हैं। उन्होंने कहा कि मसूरी सपोर्ट एसोसिएशन हर साल विभिन्न प्रतियोगिताएं करता आ रहा है और आगे भी एसोसिएशन का प्रयास रहेगा कि मसूरी के खिलाड़ियों को और आगे लेकर जाए। इन दिनों उत्तराखंड में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। ठंड की वजह से आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। इस बीच अब उत्तराखंड के पर्वतीय और मैदानी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए राहत भरी खबर आई है। उत्तराखंड मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह के मुताबिक प्रदेश में आगामी ग्यारह जनवरी तक तापमान बढ़ने के आसार हैं। मैदानी इलाकों के साथ साथ पर्वतीय इलाकों में भी ठंड का प्रकोप कम होने जा रहा है। हालांकि विक्रम सिंह ने यह भी बताया कि आगामी बारह जनवरी को एक पश्चिमी विक्षोभ उत्तराखंड पहुंच रहा है, जिसकी वजह से बारह जनवरी से अगले कुछ दिनों तक मैदानी इलाकों में मध्यम स्तर की बारिश होगी, तो वहीं पर्वतीय क्षेत्रों में हिमपात होने की संभावनाएं हैं। बदायूं जिले के ब्लॉक देहगवा क्षेत्र का ही पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां ए डी ओ पर महिला पंचायत सहायक ने अश्लीलता का आरोप लगाया। आरोप है कि ए डी ओ महिला के फोन पर अश्लील मैसेज भेजता था, जिसका एक ऑडियो भी वायरल हो रहा है। वो अपने कमरे पर आने का दबाव बनाता था, जिसकी शिकायत महिला ने उच्च अधिकारियों से की। ए डी ओ पर कार्रवाई न होने पर खुदकुशी की चेतावनी भी महिला दे रही है। झांसी के शहरों में सफाई व्यवस्था के नाम पर नगर निगम के अधिकारियों की पोल खुलती हुई नजर आ रही है। सरकार और प्रशासन की ओर से स्मार्ट सिटी बनाने के लिए किए गए बड़े बड़े वादे अब खोखले साबित होते नजर आ रहे हैं। शहर के डडियापुरा क्षेत्र में सफाई व्यवस्था पूरी तरह से गड़बड़ा गई है। जगह जगह गंदगी और कचरों से नालियां पटी हुई हैं। इसी के चलते नालियों का पानी सड़कों पर आकर गंदे तालाब का रूप ले रखा है। इससे सड़क पर आमजन को चलने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। डडियापुरा क्षेत्र में जलभराव, नगर निगम के आम रास्ते को बंद कर अवैध निर्माण की समस्या के चलते भारी संख्या में क्षेत्रवासी पूर्व पार्षद महेश कुशवाहा के नेतृत्व में नगर आयुक्त कार्यालय पहुंचे। नगर निगम कार्यालय पर पहुंचे क्षेत्रवासियों ने ज्ञापन देते हुए आरोप लगाया कि नगर निगम द्वारा क्षेत्र में नाले का निर्माण कराया गया था, जिसको ठेकेदार ने बीच में ही अधूरा छोड़ दिया, जिसकी वजह से जलभराव और महामारी की स्थिति पैदा हो गई है। गंदगी का अंबार लगा है। साथ ही साथ क्षेत्र की दबंग प्रवृत्ति के रसूखदार चर्चित होटल व्यवसायी ने आम रास्ता बंद कर उस पर गेट लगा दिया, जिससे आवाजाही में असुविधा हो रही है। क्षेत्रवासियों ने नगर आयुक्त से निवेदन किया है कि जल्द से जल्द नाले का निर्माण पूरा कराने के साथ ही जलभराव की स्थिति को खत्म किया जाए, साथ ही साथ भू माफियाओं के विरुद्ध कार्रवाई कर आम रास्ते को खोला जाए। इस अवसर पर भारी तादाद में क्षेत्रवासी मौजूद रहे।
झांसी के थाना प्रेमनगर क्षेत्र पुलिया नंबर नौ पुरानी पुलिस चौकी के पास कछियाना मोहल्ले का एक पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां पर पीड़ित मुकेश पिता महेंद्र सिंह ने बताया कि मेरे मोहल्ले में ही कुछ लोग मेरे घर के पास रोज शराब पीकर गाली गलौज करते हैं। पांच जनवरी को जब मैंने मना किया तो मोहल्ले के ही कुछ दबंगों द्वारा मुझे पीटा गया और सर पर गुम चोट वार किया, जिससे मेरा सर फट गया। इसके कारण काफी खून बहा। लगभग पाँच से छह घंटे तक वो यूं ही तड़पता रहा। पीड़ित ने इसकी सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने दबंगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का आश्वासन दिया। अब देखने वाली बात होगी कि पुलिस द्वारा उन दबंगों के खिलाफ क्या कार्रवाई होती है। झांसी के मौरानीपुर कोतवाली क्षेत्र में एक नवविवाहिता ने खुदकुशी कर ली। घटना की सूचना सुबह जब परिजनों को हुई तो सबके होश उड़ गए। वहीं परिजनों ने घटना की सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची कोतवाली पुलिस और फोरेंसिक टीम ने जांच शुरू कर कार्रवाई शुरू कर दी है। झांसी के मौरानी ग्राम मोजा रौनी में कार्यरत लेखपाल चंद्रपाल ने कोतवाली प्रभारी को दिए शिकायती पत्र में बताया कि रोनी मोजा में सरकारी भूमि गाटा संख्या एक सौ तीस तीन रकबा शून्य चार आठ दो हेक्टेयर पर कब्जा को लेकर धर्मेंद्र, वीरेंद्र, भगवान दास भगवान दास काशी प्रसाद ने शनिवार को तहसील दिवस में आकर प्रार्थना पत्र दिया। बताया कि लेखपाल के द्वारा मुकदमा गलत दर्ज किया गया है, जिसको लेकर कार्रवाई की गई।
सर आज तहसील दिवस में सर कुछ लोगों ने लेखपाल के ऊपर आरोप लगाए हैं सर जमीन को लेकर के, सर क्या मैटर है सर उसमें?
मौजा रौनी में गाटा संख्या एक सौ तीस जो सरकारी भूमि है उस पर कब्जे की शिकायत प्राप्त हुई थी। उसमें कुछ मकान कुछ लोग मकान बना रहे थे। उस संबंध में संबंधित लेखपाल ने थाना मऊरानीपुर में प्राथमिकी दर्ज करवाई है। शिकायतकर्ता का कहना है कि वो अंठानवे नंबर गाटा नंबर अंठानवे पे घर बना हुआ है, लेकिन जब हमने नायब साहब के नेतृत्व में एक टीम बनाकर भेजी तो उसमें पता चला कि वो गाटा संख्या एक सौ तीस में मकान बनाया हुआ है। इसी को लेके उसने शिकायत की।
जी तो सर उसमें क्या जांच कराई जा रही है सर, उसमें क्या निकल के आ रहा है सर उसमें?
बताया तो कि उसमें प्राथमिकी दर्ज करा दी गई है, सड़सठ की कार्रवाई की जा रही है।
वहीं लखनऊ से एक बड़ा मामला सामने आया है, जहां स्वास्थ्य विभाग में अपने ही मंत्री के आदेशों पर भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। स्वास्थ्य विभाग में राज्य मंत्री मयंकेश्वर शरण सिंह ने तकरीबन पांच महीने पहले एक फर्म की जांच के लिए लिखा था। पत्र में उन्होंने साफ तौर पर लिखा है कि उस फर्म के लोग अधिकारियों के साथ साठगांठ करके अपने हिसाब से टेंडर में शर्तें डलवाते हैं। उसकी जांच के लिए पत्र लिखने के बावजूद अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। स्वास्थ्य विभाग में मंत्री के पत्र पर भी आंखें मूंदे अफसर बैठे हुए हैं।
और अगली खबर बाराबंकी से, जहां नगर पंचायत जैतपुर अंतर्गत मोहल्ला अली अकबर कटरा में मोहम्मद नसीम ने बताया कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत कई बार लिस्ट में नाम शामिल किया गया, लेकिन कुछ लोगों द्वारा लाभार्थी लिस्ट से नाम हटवा दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि उनकी स्थिति बेहद दयनीय है, भीषण ठंड में किसी तरह परिवार को लेकर गुजर बसर करने पर मजबूर है। कई बार प्रधानमंत्री आवास योजना में उनका नाम सम्मिलित किया गया, लेकिन अंतिम लाभार्थी लिस्ट से उनका नाम हटा दिया जाता है, जिसको लेकर कई बार उच्च अधिकारियों से बात भी की गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती। वहीं संबंध में मोहम्मद वसीम ने डूडा अधिकारियों से प्रधानमंत्री आवास योजना में नाम सम्मिलित करने की मांग की है। और अब खबर उन्नाव से, जहां अमर शहीद चंद्रशेखर आजाद की एक सौ सत्तरवीं जयंती के मौके पर तीन दिवसीय बदका मेला लगा। बता दें कि इसका शुभारंभ कर दिया गया है। सूबे के डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक भी बदरका जन्मस्थली पर पहुंचे, जहां उन्होंने चंद्रशेखर आजाद की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान सांस्कृतिक कार्यक्रम, बच्चों के गीत और मनमोहक नृत्य के जरिए देशभक्ति, आजाद के व्यक्तित्व के बारे में जानकारी दी गई। विभिन्न विभागों द्वारा विकास कार्यों की प्रदर्शनी लगाकर जन सामान्य को लाभान्वित किया गया। इस मौके पर आयोजित विकास प्रदर्शनी का अवलोकन कर सराहना की गई। डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक ने आजाद को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि अमर शहीद ने उन्नाव जनपद का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। उन्होंने कहा कि युवा वर्ग को आजाद के जीवन से देश के प्रति सर्वस्व समर्पण की प्रेरणा लेनी चाहिए। कहा कि बदरका में आजाद के जीवन से संबंधित संग्रहालय बनाया जाएगा ताकि लोग आजाद के जीवन से प्रेरणा ले सकें और कुछ सीख सकें।
उन्होंने काकोरी कांड का नाम बदल करके उसको काकोरी एक्ट कर दिया। वो भारत माता का पैसा था, उसको लूट करके अंग्रेज अंग्रेज इंग्लैंड ले जाने का काम कर रहे थे। आजाद के उनकी टीम ने उसको अपने कब्जे में लेने का काम किया था। मैं आभार प्रकट करना चाहता हूं आप सबकी तरफ से। मेरे मित्रों, आप सब जानते हैं कि हम प्रतिवर्ष यहाँ इकट्ठा होते हैं, आजाद जी को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं, लेकिन सच्ची श्रद्धांजलि हम सब की तरफ से यही होगी कि हम सब अपने भारत को तेजी के साथ आगे बढ़ता हुआ देखें और काम करें। आदरणीय मोदी जी की अगुवाई में जब पूरी दुनिया कोरोना से करा रही है, अभी चाइना की टी वी पर खबरें आप लोग।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।